हेलो दोस्तों, नमस्कार। तो कैसे हो आप सभी? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। स्वागत है आपका अपने YouTube channel sharma reasoning classes के अंदर। रीट परीक्षा परिणाम हर किसी के दिमाग में कन्फ्यूजन पैदा करने वाला परीक्षा परिणाम है। रीट परीक्षा परिणाम को लेकर के काफ़ी सारे विवाद सामने आ रहे हैं। ऐसे ही मैंने प्रीवियस वीडियो में बताया था, जिन लोगों ने नहीं देखी वो प्रीवियस वीडियो जाके देखो। इससे जस्ट पहले वाली वीडियो चैनल पे आप क्लिक करोगे ना, क्लिक करोगे तो वहाँ पे पहले वाली वीडियो आएगी जिसमें लिखा होगा राजस्थान सब इंस्पेक्टर परीक्षा परिणाम। वो भी विवादों में है, रीट परीक्षा परिणाम भी विवादों में है। मतलब अब ऐसा मंजर हो चुका है कि जो भर्ती अटकी हुई है वो तो आ नहीं रही है, और जो आ चुकी थी वो विवादों में है, ठीक है ना। यानी कि कई काम तो हुए नहीं और जो हुए वो अच्छे नहीं हुए, है ना। तो ये मतलब प्रॉब्लम हो रखी है। तो रीट परीक्षा परिणाम को लेकर क्या विवाद है, क्या भर्ती रद्द होगी या क्या कहा rajasthan highcourt ने परीक्षा परिणाम को लेकर के, विद्यार्थी जो है वो क्या समझें कि जो हमारा रीट में सिलेक्शन हुआ वो सही है, क्या हमारा वो सिलेक्शन माना जाएगा या फिर वो सिलेक्शन गलत है। तो इन सभी को लेकर के दोस्तों आपके साथ एक छोटी सी वीडियो मैं आपको शेयर कर रहा हूं, ठीक है ना। वीडियो को ध्यान से समझें, देखें, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट इंडिया न्यूज राजस्थान का आपको मैं दिखाता हूं अपडेट। इससे पहली वीडियो मैंने आपको अपडेट बताया था फर्स्ट इंडिया न्यूज राजस्थान का सब इंस्पेक्टर परिणाम को लेकर के। अब बता रहे हैं reet 2021 परीक्षा परिणाम को लेकर के। हेडिंग पढ़िए क्या है, जयपुर मुख्यालय से आई है। reet 2021 परीक्षा परिणाम फिर विवादों में। रीट की उत्तर कुंजी को highcourt में चुनौती, अभ्यर्थी के उत्तर सही होते हुए भी बोर्ड ने माना गलत। अंडरलाइन दिस लाइन. अभ्यर्थियों ने सबसे ज्यादा जो याचिका highcourt में डाली है वो ये कहा है कि सर हमारे उत्तर सही थे पर बोर्ड जो है ना उसने हमारे आंसर गलत कर दिए। वो कह रहा है कि नहीं नहीं आंसर गलत है। उत्तर कुंजी को highcourt में चुनौती दी गई है, यानी कि जो रीट की जो आंसर की थी ना, अभ्यर्थियों ने बोला कि वो आंसर की ही गलत है, वो एक्सपर्ट्स ने बनाई नहीं है आंसर की, वो ऐसे तुक्के मार मार के आंसर की बना दी गई है। अभ्यर्थियों के उत्तर सही होते हुए बोर्ड ने माना गलत। बोर्ड की पुस्तक और राजस्थान सरकार की संस्था की पुस्तक में उत्तर सही, लेकिन रीट की उत्तर कुंजी में उत्तर माना गया गलत। अब जो अभ्यर्थी है वो कह रहे हैं कि आप एक बात बताओ हम क्या पढ़े। देखो सोच के देखो यार, आप लोग खुद भी एक स्टूडेंट हो ना, कि देखो आप लोग जो बुक पढ़ रहे हो उसमें तो उत्तर सही हो और वही आप उत्तर एग्जाम में लगा के और बाद में बोर्ड कहते हैं ना ना ये उत्तर तो गलत है बेटा, तो वो तो बोर्ड की मिस्टेक है ना, वो आपकी थोड़ी ना मिस्टेक है, क्योंकि आपने जो बुक पढ़ी, देखो बोर्ड की पुस्तक जो है और राजस्थान सरकार की संस्था की जो पुस्तक है, एनसीईआरटी जो किताबें हैं, उनमें जो आंसर दे रखा है वो रीट कह रहा है, जो रीट का जो बोर्ड है वो ये कह रहा है कि नहीं नहीं वो उत्तर गलत है, ऐसा थोड़ी ना चलता है। तो इसी को लेकर के विद्यार्थियों में बहुत ज़्यादा आक्रोश है। विद्यार्थियों में ये आक्रोश है, कई विद्यार्थी तो ये भी कह रहे हैं, मेरे पास कमेंट आ रहे हैं कि सर इन्हें है ना भर्ती देनी नहीं होती है, ये बस अपने टाइम पास के लिए भर्ती निकालते हैं और बाद में अपना जो है औकात दिखा देते हैं, ठीक है ना। बहुत सारे विद्यार्थियों ने ऐसे ऐसे मेल किए मेरे पास कि इन्हें है ना सिलेक्शन देना ही नहीं है, सिलेक्शन देने की इनके पास पावर होती नहीं है, तो ये लोग क्या है उत्तर को गलत मानते हैं। बहुत सारे विद्यार्थियों ने कमेंट किया कि सर हमारे उत्तर, जैसे मान लो किसी का सी आ रहा ऑप्शन और बोर्ड कह रहा है ना ना डी सही है, सी तो गलत है, और सभी बुक्स में वही ऑप्शन, सभी बुक्स में, चाहे आप गवर्नमेंट काउंसिल की बुक्स उठा करके देख लो, चाहे आप बोर्ड की पुस्तकें उठा करके देख लो, सभी पुस्तकों में वो उत्तर सही माना गया है। तो बोर्ड के क्या दिक्कत है भाई, बोर्ड क्यों नहीं सही मान रहा है इसको, ठीक है ना।
इसको लेकर के हाई कोर्ट में याचिका पे याचिका दायर की जा रही है, ठीक है। देखो दोस्तों, आपको रियलिटी बताऊँ ना, सबसे पहले तो वीडियो को थोड़ी सी लंबी हो जाए तो उसके लिए आप लोग देख लेना, ठीक है ना, क्योंकि लंबी ज़्यादा वीडियो मैं खींचूंगा नहीं। लेकिन दोस्तों बात जब करें तो सारी दिल की बात करनी चाहिए ना। सबसे पहले देखो यार, एक तो इतनी लेट भर्ती निकालते हो हैं और इतनी लेट एग्जाम कराते हो, इतनी बार बेचारे पोस्टपोन हो हो के हो हो के बेचारों ने एग्जाम दिए, अब उसमें भी मतलब गड़बड़ियाँ, कोई कह रहा है कि ना ना ये गलत है, कोई कह रहा है ना ना ये सही है, ठीक है ना। कई लोग जो टॉपर हैं ना वो भी कह रहे हैं, बोला ये हमारा हो सकता था गलत है बट ये सही हो गया। बताओ अब मतलब ये क्या है, है जो सही बच्चे हैं वो कह रहे हैं हमारा सही था बट बोर्ड ने गलत कर दिया। कई लोग कह रहे हैं ना ना हमारा ये गलत था बट सही भी हो गया, तो ये तो गलत है ना। या तो देखो तुम भर्ती कराओ मत, और अगर करानी है तो ढंग से कराओ, ठीक है ना, उसको हंड्रेड परसेंट वेरीफाइड करा के कराओ, ठीक है। पहले तुम लोग ये डिसाइड करो कि कौन सा आंसर सही होगा। ऐसे स्टूडेंट्स के साथ खिलवाड़ करने का कोई वो मतलब थोड़ी ना है। देखो स्टूडेंट्स है ना पहले ही बहुत ज़्यादा मतलब मेंटली डिस्टर्ब हो जाते हैं जब बार बार भर्ती आप निकालते हैं, है ना। जैसे मान लो गवर्नमेंट ने भर्ती निकाली और आप लोग एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं फुल जोर शोर से, भर्ती होगी रद्द, कह रहे हैं ना ना जी ये भर्ती 2021 के ना ये 2023 में कराएंगे। अब मेंटली डिस्टर्ब तो बच्चा वहीं हो जाता है। फिर बेचारा बच्चा इंतजार करता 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 पढ़ता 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 आगे चलता है और आगे जा करके एग्जाम देता है। अब एग्जाम में पता लगता है कि अरे ये जो आंसर हम करके आए ये तो गलत है, लेकिन बुक में तो ये आंसर सही है। तो बच्चा कहाँ से लाए, बच्चे के पास कोई दिमाग में कंप्यूटर तो है नहीं जो वेरीफाइड कर देगा तो हाथ की ना ना बेटा ये आंसर गलत है, ये नहीं ये होगा। तो जो बुक में दिया है बच्चा तो वही लगाएगा ना। मान लो बुक में सी ऑप्शन दिया और एग्जाम में वही क्वेश्चन आ गया तो बच्चा तो सी पे लगा के आएगा ना। बाद में बोर्ड कहता है ना ना सी नहीं था, गलत कर दिया तूने, तो बच्चा कहाँ से सही करेगा उसको, क्योंकि बच्चे ने पढ़ाई वही है। तो ये जो है ना ये मतलब गड़बड़ियाँ सी बहुत ज़्यादा झोलम झोला रही है। हाईकोर्ट में तो इतनी याचिकाएं जा रही है दिन प्रतिदिन, कोई याचिका तो सब इंस्पेक्टर एग्जाम को लेकर देखो दो एग्जाम हुए दोनों ही ऐसे जा रही है। देखो रीट का लिया इन्होंने काफ़ी टाइम के बाद में, उसमें भी झोलम मझोल, ऐसा ही क्या लिया उसमें भी गड़बड़ियाँ, ठीक है। तो इससे अच्छा तो एग्जाम लो ही मत, ठीक है ना। बच्चे बेचारे कोई ना कोई छोटी मोटी नौकरी कर लेंगे, खुश रहेंगे। ऐसे मेंटली डिस्टर्ब करने से कोई फायदा तो है नहीं, है ना। बाकी आप लोग क्या समझते हो अपनी राय देना कमेंट में। अब देखो <clears throat> रामेश्वर प्रसाद शर्मा व अन्य ने हाईकोर्ट में दायर की याचिका, <clears throat> अधिवक्ता राम प्रताप सैनी कर रहे हैं मामले की पैरवी। <clears throat> अधिवक्ता राम प्रताप सैनी कर रहे हैं मामले की पैरवी। अब रामेश्वर प्रसाद शर्मा जो है मेन याचिका करता है, इन्होंने बोर्ड को डायरेक्टली चेंज किया है। हाई कोर्ट के अंदर ये कहा है कि रीट की जो उत्तर कुंजी है वो बिल्कुल सरासर गलत है, इसमें तुक्के मार के आंसर दिए गए हैं। याचिका में इन उत्तर को संशोधन कर पुनः परिणाम जारी करने की मांग। अब जो याचिका करता है उन्होंने ये कहा है कि जो हमारी जो डिमांड है वो पूरी कर दो। हमारी डिमांड ये है कि जो उत्तर कुंजी है ना उसको सही सेट करवाओ, एक्सपर्ट से सेट करवाओ उत्तर कुंजी। उन्हें ये लगता है कि ये उत्तर कुंजी जो आंसर की वो एक्सपर्ट्स के द्वारा नहीं की गई है, ठीक है ना। तो वो कहते हैं कि एक्सपर्ट्स के द्वारा इसको सही करवाओ और फिर से परीक्षा परिणाम जारी करो। यानी कि ये जो परीक्षा परिणाम आया है ना, अब अब मान लो किसी के एक सौ इक्यासी बने, किसी के नब्बे बने, किसी के बानवे बने, वो गलत है, उसको काटा मारो, उसको रद्द करो, नए की तरफ चलो। नए में क्या होगा, नई उत्तर कुंजी निकलेगी और नई मेरिट बनेगी, ठीक है ना। विवादित प्रश्न के बोनस अंक देने की मांग की गई। उन्होंने कहा कि जो प्रश्न ऐसे थे ना जो विवाद में थे कि कुछ आउट ऑफ सिलेबस थे और कुछ के मल्टी आस्किंग टाइप थे, है ना, तो वो बोले कि उसमें बोनस अंक दो हमें, हमें बोनस चाहिए। संभवतः इसी सप्ताह एकल पीठ में हो सकती है मामले की सुनवाई। इसी हफ्ते, यानी कि अब जो हफ्ता चल रहा है इसी में हो सकता है कि आपके जो मामले की सुनवाई है वो हो जाए रीट परीक्षा को लेकर के। दोस्तों आपको क्या लगता है रीट परीक्षा परिणाम जो अब हुए हैं वो रद्द होने चाहिए, क्या रद्द होंगे? आपको क्या लगता है highcourt रद्द करेगा वो परीक्षा परिणाम? क्या दोबारा से नई उत्तर कुंजी सेट की जाएगी और दोबारा से परीक्षा परिणाम घोषित किए जाएंगे? देखो परीक्षा दोबारा नहीं होगी, मैं ये नहीं कह रहा कि परीक्षा आपकी दोबारा होगी, नहीं, परीक्षा तो जो हो चुकी है वेल एंड गुड है, लेकिन उसकी आंसर की है ना वो दोबारा सेट की जाएगी, और आंसर की दोबारा सेट होगी तो उसकी जो मेरिट है ना वो भी क्या बनेगी, दोबारा बनेगी। तो आप लोगों को क्या लगता है, आप लोग अपनी राय बताना और वीडियो को सभी लोगों तक शेयर करना और उनसे पूछना कि उनकी क्या राय है कि क्या लगता है कि ये उत्तर कुंजी सही है, ये परिणाम सही है या फिर परिणाम दोबारा से निकालने चाहिए, ठीक है ना। आप लोग अपनी राय कमेंट सेक्शन में अवश्य देना और वीडियो को दोस्तों सभी लोगों तक शेयर करना, क्योंकि बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव वीडियो मैं आपके लिए लेकर के आया हूँ, ठीक है दोस्तों। इसके अलावा दोस्तों आपकी कोई भी क्वेरी आप लोग हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरे व्हाट्सएप और मेरे व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक आपको मिल जाएगा, आप हमारे साथ ज्वाइन होना चाहे तो वहाँ पे हो सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों कोई भी क्वेरी है आप लोग एनी टाइम कमेंट कीजिए, मैं आपके कमेंट्स का रिप्लाई दूंगा। और वीडियो को सभी लोगों तक शेयर कर दो, क्योंकि सभी लोगों की राय जानना बहुत ही आवश्यक है इस समय पे, क्योंकि दो भर्ती हुई दोनों में झोला मझोल गड़बड़ घोटाला, ठीक है ना। तो आप लोग समझ ही रहे हैं, ठीक है। और वीडियो को लाइक कर देना दोस्तों, लाइक क्यों, ताकि पता लगे कितने लोगों के समझ में आई है जानकारी। आपकी लाइक का मतलब का पता मतलब होता है, आपके लाइक का मतलब होता है कि आप लोगों को इतनी जानकारी समझ में आई है। इसके अलावा दोस्तों जो लोग चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लो, क्योंकि सारी सारी इंफॉर्मेटिव वीडियोस मैं यहाँ पे लाता रहता हूँ। और इसके अलावा आप लोग चैनल पे प्लेलिस्ट है, आप वहाँ से मैथ, साइंस, अन्य सब्जेक्ट्स की तैयारी कर सकते हैं, तो वहाँ से भी आप करते रहिए। तो दोस्तों ज़्यादा समय न खराब करते हुए आपका मैं चलता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।